हलो स्टूडेंट मैं आजे सर और मेरे चैनल का नाम है आजे टुटोरिल मैं कर रहा हूं आपकी मुश्किले आसान मेरे यह सभी वीडियो आपके एक्जाम पॉइंट और वीव से बनाये जा रहे हैं और इसमें खास करके मैं आपको एक्जाम से जुड़ी और फिजिक सब्ज दिसकसन से या थोड़ा सा वीडियोज देखने से तुमको एसा सोझाएगा पेपर में कौल सा το में किस लेवल आता है और नेमीरिकल कितना कंटेंड होता है इसके अंदर नेमीरिकल कितना आता है 살Out skir कितना ड्रॉप कर सकते यह सब चीजे हम लोग थोड़ा सा डीकस करते औ और smarter way हम लोग preparation, exam point of view से मतलब paper को ध्यान में रखके अच्छे से preparation कर सकते हैं कम से कम time में, चलो start करते हैं, सबसे पहला page में लेता हूँ यहाँ पर, यह first page में आप लोग देख सकते हैं, यह non-eat के practice paper से ही लिया गया मेरा, यह पीडियाप बनाया हूँ, तो यहाँ से, मतलब direct भी अगर तुम्हारे पास वो book है, तो वहाँ से भी देख सकते हो, और यहाँ पर जो discussion कर रहा हूँ है, वो थोड़ा सा important रहेगा तुम्हारे लिए तो अब यहाँ पर देख रहे हैं हम लोग, सबसे पहले, सबसे पहले देख सकते हैं, section A में, देखो, यहाँ पर question A, select and write correct answer for the following multiple choice type question, 10 marks के लिए, मतलब 10 MCQs आने वाले हैं यहाँ पर, 10 MCQs में, सबसे पहला MCQs देख सकते हो, theory question है, पहली बात, और the first law of thermodynamics is concerned with the conservation of momentum, energy, temperature and mass, अभी मैं solution नहीं बता रहा हूँ, सिर्फ यह सब discuss करना है मुझे, तो अब देखो, यहाँ पर first question क्या है, solution next वाले वीडियो में बनाने आलो, ठीक है, तो solution के लिए, अलग से discussion और आपको answer कैसे लिखना है, यह तक की idea दूँगा मैं, next video में, अभ इसके पहले instruction भी देखो, यहाँ पर दिया होया, basically, बहुत बार तुमको doubt होता है भाई, lock table देंगे या नहीं देंगे, तो यहाँ पर board के paper में clearly लिखा होता है, use of logarithmic table is allowed, use of calculator is not allowed, मतब calculator, smart watch, यह सब क्या करना है, नहीं allow करना, और मुझे लगता है, exam में तुमको पहन के, ब अब यहाँ पर figure to the right indicates full mark, right side में full marks लिखा होता है, अभी paper दे दे के तो इतना idea तो होई गया है, और देखो, अब directly physical constant की बात करता हूँ, तुमको mass of electron दिया है, epsilon not permittivity दिया है, pi 3.142 दिया है, मतलब सब की values दी हुई होती है, तुमको by heart नहीं करना रहता है, यह सब values को, right, h क value दी है, c मतलब speed of light in vacuum, right, okay, next concept, अपना question number one में, first question मेंने बता है, third chapter का, नहीं, thermodynamics, fourth chapter का है यह, right, fourth chapter में theory question है, basically हमको क्या द्यान देना है, theory कितना आता है, numerical कितना आता है, और किस chapter से क्या पूछता है, right, तो यह है fourth chapter, thermodynamics, तो यह one mark का theory question है, next question में, the average value of alternating current over full cycle is always peak value of current, कहने का मतलब, तुमको AC circuit का directly दिया है, right, AC circuit में peak value, जो starting में average and peak value है, उसका question है, मलदब formula से related दिया है, उसके, मलदब छोटा, बोलते ना, AC circuit जब तुम पढ़े होगे, तुमारे class में, तो वो starting वाले पार्ट में से formula ही बता के हड़ गया होंगे, right, most of explanation होगा, चोटा सा और formula होगा, तो formula से भी question आ सकता है, ऐसा समझो, right, तो ये question possible तो है, आ भी सकता है, देखो, ये first page तो होगया हमारा, अब second page में यहाँ पर लेता हूँ, थोड़ा सा ये सब system में तो करना ही पड़ता है, ये rough कर देता हूँ, जो मैंने पहले use किया है, right, over lap होगा नह है, तो चलो, ये first page भी मैं minimize कर देता हूँ, जितना शोटा हो सके होतना, ये second page, second page में देखो, third angle at which minimum, maximum torque exerted by an external electric field on an electric dipole, मतलब electrostatic का ये question है, electrostatic का question है, और angle, मतलब cases से related question है, जो तुम derivation के end में cases दिये होते हैं, उसके questions हैं, तो basically ये electrostatic का question आ गया हमारे पास, electrostatic, and then next fourth question is the property of light which does not change when it travels from one medium to another medium, ये wave optics का question है, इसमें से कौन सी property नहीं change होती है, मतलब ये देखा जाये तो wave optics जब तुम पढ़ते हो, बहुत चोटी सी बात होती है, इस time पर ये concept, लेकिन इस concept पे भी तुमको question मिलता है, राइट, the root mean square speed of the molecule of gas is proportional to, मतलब ये KTZ का है, KTZ में जो pressure वाले equation आता है, pressure वाले equation के बाद में, तुमको जो application होता है, application से ये question पूछा गया है, राइट, तो तुमको ये भी idea लगाना है कि question कहां से पूछे जाते है, textbook में से, अगर तुम बहुत अच्छे student हो, textbook भी पढ़ रहे हो, तो समझो की question कहां से आते है, तो next है हमारा, the unit Weber per meter square is equal to Henry, Watt, Dian, Tesla, मतलब ये magnetic field वाला question हो सकता है, magnet material में भी ये question आ सकता है, मतलब ये इसमें unit तुमको पूछ दिया है, राइट, next, when a bob performs vertical circular motion of a string remaining in vertical plane, the difference in tension in the string at the horizontal position and the uppermost position is mg, 2 mg, 3 mg and 6 mg, okay, मतलब ये इसमें special case वाला question पूछा है, तुमको tension में जो difference होता है, vertical circular motion में, मतलब ये भी end का part है, अगर मैं बोलू, अगर तुमको अगर एक line में बताना चाहो कि MCQs कहां से आते हैं, MCQs mostly cases से पूछे जाते हैं, छोटा सा कोई relation होगा, छोटा स formula relation तभी आएगा, जब तुम chapter अच्छे से जानते होगे, तब, तो थोड़ा सा और deeply हम लोग उसको revise कर सकते हैं, textbook को अगर हमारा chapter सब कुछ पढ़के हो गया है, तो नहीं हुआ है, तो भी हमको समझ में आगे क्या है, और तुम अगर ये ऐसा कर रहे हो कि बहुत सारा MCQs र एट्थ question देखो कहा से आया है, एट्थ question आया है, liquid rises in glass capillary tube of height, ये देखो सीधा सीधा दीख रहा है तुमको numerical से, right, numerical से, if another capillary tube of radius half of that former is emerged in same liquid, the rise of liquid in it, right, तो इसमें कितना rise होगा, rise of liquid का question है ये, तो ये numerical, numerical, अभी तक जो भी थे, theory थे, और छोड़े छोड़े relation formula थे, लवट ये numerical पूछा गया directly, देखो, 9th question भी क्या पूछा गया है, numerical सी पूछा गया है, छोटा सा numerical है, बढ़ है, ये भी तुम्हारे exercise का numerical है, right, और ये wave optics का chapter का है, and next, the equation of simple harmonic progressive wave, traveling on a string, मतलब, superposition of wave का question है, और the speed of the wave, मतलब, ये comparison, अगर ऐसा देखा जा, तो इस section में, मतलब, इस paper में, ये last के 3 mcqs है, जो numerical है, right, mostly pattern में ये fix होता है, कि कौन से question में numerical जालना है, कौन से question में theory डालना है, तो इससे तुम्हाइडिया लगा सकते, ओके, स्टार्ट करते हैं, section 1 का ही question number 2, answer the following question, थोड़ा speed बढ़ाता हूं, क्योंकि थोड़ा ज्यादा time चला जाएगा लगता है, analysis के लिए, the, sorry, first question, define potential gradient of potentiometer wire, चलो definition पूछा है, किसका electrostatic chapter से, नए, current electricity chapter का, है ये, k का formula जो होता है, उसकी बात है, right, potential gradient, state the formula for critical velocity in terms of Reynolds number, देखो, mechanical property का question है ये, और इसमें formula पूछा गया है, तुमको, one marks के लिए, and third way, it is always necessary to use red light to get photoelectric effect, अब red light, क्यों photoelectric effect, ऐसा होता है, क्या fix होता है, क्या, ऐसा पूछा गया, मतलब इसमें थोड़ा सा case study जासा है, इसमें तुमको थोड़ा सा अपना brain use करना है, ऐसा question तुमको बुक के अंदर कहीं मिलेगा ही नहीं, लेकिन तुमको पूछा गया है, क्या ज़रूरी होता है red color की light use करना, अगर नहीं ज़रूरी होता है, तो क्यों, वो भी थोड़ा एक्लाइन में लिख देना, next, write the boolean expression for exclusive, मतलब x और gate तुम पढ़े हो, उसी का तुर टेबल ट्रॉ करना है, next, write the differential equation for angular SHM, मतलब अभी तक जो भी question है, आपको theory question है, और यहाँ पे formula पुछा गया है, इसमें definition पुछा गया है, यहाँ पे फिर से formula पुछा गया है, तो मैं अगर थोड़ा साथ तुमको hint के लिखू, तो यह है तुमारा definition D, यह है formula F, it is always necessary to, हाँ, इसमें क्या लिख दू यहाँ पे, mind वाले question है भाई, यह तुमको concept पता होने चीए, write the boolean expression, यह directly, मतलब by heart किया हुआ है, तो यह समझ दो मैं इसको बोलता हूँ, इसको formula का ही बोल देता हूँ, right, formula की category में रखता हूँ, write the differential equation of angular SHM, मतलब यहाँ पे formula लिखना है, तो formula, what is the mathematical formula for third postulates of Bose atomic model, मतलब फिर से formula, formula, इससे तुमको idea लग रहोगी formula और definition ही पूछे जाते हैं, इस question में, और थोड़े बहुत mind वाले question भी पूछे जाते है, the two inductor coil with inductance 10 milli, अब भी दिखो numerical से छोड़ा सा, किस का inductor, किस में आता, LCR circuit, AC में, right, तो यहाँ पे तुमको पूछ लिया है numerical, मतलब 7th question numerical है, इसका, right, 7th question numerical है, 7th question numerical है कहने का मतलब, बाकी की question क्या है, चलो, बाकी की question उपर आले, तो formula था, definition था, यह देखी लिए तुमने, फटा फटा रफ करता हूँ, और 3rd page लेता हूँ यहाँ पर, तुमारे question paper का, तो अब यह तक हम लोग ने देखा, में कितने formula, कितने definition यह सब आते है, right, अब हम लोग study करने जा रहे है, तुमारा question paper का 3rd, मैं इसको delete मार देता हूँ, ज़्यादा अच्छा होगा, देखो, एक और 8th question भी है इसमें, हमारा second numerical था 7th question, अब यह 8th question में क्या दिया है, देख सकते हैं, थोड़ा सा, हाँ, ऐसा, calculate the moment of inertia of uniform disc, of mass 10 kg, and radius 60 cm, about an axis perpendicular to its plane and passing through its center, calculate the moment of inertia of uniform disc, मतलब numerical है, कौन सा chapter का, first chapter का, तो numerical सा गया, मतलब last में दो numerical मिल ही गया तुमको, one marks वाले question में भी तुम numerical से बच नहीं रहे हो, यह compulsory question है, अगर तुम numerical छोड़ते हो, तो 3 marks वहां से, और 2 marks यहां से, मतलब 5 marks का loss सीधा सीधा दीख रहा है, ठीक है, और यह छोटे छोटे निमेरिकल से, निमेरिकल जो बोलते है ना, phobia है अगर किसी को, हम निमेरिकल छुएंगे यह नहीं सर, ऐसा बोलते है, डार्ट निमेरिकल हम करेंगे ही नहीं, तो निमेरिकल नहीं करोगे, तो मतलब 5 marks गवा देना, और कुछ नहीं, ठीक है, मतलब मैं बोलता हूँ, चलो tough वाले निमेरिकल नहीं, लेकिन छोटे वाले निमेरिकल इस तो कर सकते हो ना, आप लोग, आप लोग, 6, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, मतलब 12 questions में से तुमको करने हैं, only 8 questions, अब इसमें कितना numerical, कितना theory देखते हैं, मैं numerical छोडने की बात क्यों कर रहा हूँ, most of, 80% student महाराष्टरा बोड के मैं जानता हूँ, numerical से भागते हैं, physics के numerical से खास करके, वो इसलिए नहीं कि physical numerical हाड होता है, इसलिए कि वो सुरू से try नहीं करते, ठीक है, चलो, first question है, define moment of inertia of rotating rigid body, define state, अब देखो, इसमें mix हो गया, two marks आया, तो definition, plus क्या आगया, SI unit and dimension आगया, ओके, तो इसमें भी definition आ रहा है, कही ने कही, what are polar and non-polar dialectics, तो ये भी definition कहीं हिस्सा है, इसमें definition, इसमें definition plus है, कुछ, what is thermodynamics process, समझ ल बोलूँगा, दो marks का, derive and expression for radius of nth borse orbit of electron in hydrogen atom, मतलब structure of atom का question है, right, तो अब यहाँ पर derive and expression, मतलब दो marks के लिए तुमको derivation पूछा गया है, तो मैं यहाँ पर बोलता हो, इसको derivation, derivation, right, so what are harmonic and overtone, फिर से एक type का explanation है, यहाँ पर definition नहीं बोल रहा है, यहाँ पर क्या बोल रहा है explain करना है, तुमको दो points का help करना, help लेके इसको explain करना, harmonic और overtone क्या होते, distinguish between potentiometer, चलो, distinguish between भी आ रहा है, what are mechanical equilibrium and thermal equilibrium, यह भी पूछ रहा है, theory question है, मतलब जादा तर explanation है, छोटे छोटे, कुछ definition पूछ सकते है, right, और distinguish between, इस question में, two marks वाले में आ रहा है, अब last में जो questions है, मैं द solve की, हमने, one, two, three, four, five, six, seven, seven question तुमको theory मिल जाएंगे, यह section B में तुमको रहात है, थोड़ी समझ लो, ठीक है, seven question तुमको theory मिल सकते है, possible है, अब आगे, तुमको 8 करना है, यहाँ पे 7 theory मिल गया, अब तुमको, तुमारे उपर वाई, उसमें भी कुछ लोग चाप्टर छ 12 theory आ रहा है, sorry, numericals आ रहे, numericals जो जिससे तुम डरते हो, an electron in atom revolving around the nucleus in a circular orbit of radius 5.3 into 10 raised to minus 11, with a speed of 3 into 10 raised to 6 meter, find the angular momentum, यह easy question होते है, two marks वाले, इसमें जो numericals नहीं कर रहे हो, तो गवाएगा, लेकिन जो किया रहेगा, थोड़ा बहुत numerical वो, इसको try कर सकता है, right, okay, next plane wavefront of light of wavelength 6000 am strong, मतलब यह तुमारा सीधा सीधा कौन सा question आ रहा है, slit वाला question है, मतलब तुमारा wave optics का question है, numericals है, wave optics का numerical आया समझो, wave optics का numerical, 8 droplets of water, each of radius 0.2 mm, collies into a single drop, find the decrease in surface area, अब यहाँ पे भी numericals आ गए, किसके वाले surface tension का numerical है, यह मतलब second chapter, right, second chapter का numerical है, the, हाँ, यहाँ पे AC circuit का numerical है, देखो यहाँ पर, the difference between the two molar specific heat of gas is 9000 Kelvin, if the ratio of the specific heat यहाँ पर भी numerical मिलिया, मतलब section B में, section B में, तुम याद रखो, कि यह चीज होती है, section B के लिए, कि इसमें 7 to 8 theory question होते है, बाकी के जो होते है, numericals होते है, मतलब इसमें तुमारे loss होने के chances कम है, अगर तुम numericals नहीं करके आ रहे तो भी, right, अभी जो बचता है, section C स्टार्ट होता हमारा, section C यह देखो, section C में, attempt any 8 of the following, इसमें भी 12 question होंगे, okay, with the help of need diagram, इसमें देखो, तुम पुरा sequence समझोगे, तो यहाँ पर समझ में आएगा, mcqs में बहुत ही short से short question पुछा जाता है, उसके बाद, थोड़ा सा, mcqs का ही type का, लेकिन multiple choice के साथ नहीं पुछा जाता हो, one marks का होता है, two marks में definition plus additional कुछ होता है, या फिर छोटे मोटे derivations होते है, अब three marks में आ गया, with the help of need diagram, explain the reflection of light on a plane reflecting surface, मतलब यहाँ पर आ गया, with the help of need diagram, मतलब डेरिवेशन है, मतलब proper derivation है, theory question है, what are magnetization, magnetic intensity and magnetic susceptibility, magnetic material का question है, यह theory question, three marks, three terms कुछे है, three marks दे रहेंगे, वहाँ पर बहुत easy होगा, prove that the frequency of bits is equal to the difference between the frequencies, मतलब इस फ्रिक्वेंसी, प्रूफ करना frequency of bits, वो जो superposition प्रिंसिपल में last अला derivation, last second अपलर के पहला अला derivation है, वो है, right, and 18th में define inductive reactance, capacity reactance and impedance, चलो यह भी हो जाएगा, मतलब one, two, three, four question, अभी तक हमको जो मिल चुके है, यह four question, कैसे है, theory question है, अभी यह last जो हमारा part है, इसमें देखते है, last page, जो d, c और d का, c का बचा हुआ ऐसा, और d वाला part, right, देखो, derive an expression for kinetic energy of a body, rotating with uniform angular speed, ओके, इसमें theory question है, चौथा भी, तीन तो theory question थे ही, अभी तक चौथा भी है, अभी इसमें देखो, अब धीरे धीरे थोड़ा सा mix-up, derive and expression, derivation, अभी यहाँ पर भी derivation है, derive and expression for terminal velocity, यह भी derivation है, second chapter का, derive shortest wavelength of, हाँ, determine, मतलब यहाँ से numerical वाला काम चालू, मतलब 6 theory थे, अभी बाकी के numerical होंगे, मतलब इसमें से अगर तुम numericals नहीं करके आते हो, पूरा chapter किया है, उसके बाद numericals नहीं किया है, तो इसमें 6 question handle कर सकते हो, right, अब तुम जानते हो, 6 का target रखोगे, तो 5 कर पाओगे, और 4 के marks मिलेंगे, बराबर सीधा सीधा ही साब किताब, right, तो अभी यहाँ पर बाकी के numericals आने वाले, देखा जाये तो, बाकी सभी question क्या है, numericals वाले, तो 1, 2, 3, numericals यहाँ पर, मतलब यहाँ पर भी कुछ marks तुम्हारे जा सकते हैं, just because of numericals, and next, D वाले question में देखो, attempt any 3 of the following, derive an expression of pressure exerted, okay, यह तो हो गया directly, अभी अभी, मतलब मैंने एक वीडियो में तुमको बना के दिया हुआ है, pressure exerted वाला, यह यहाँ पर पूछा गया, already, इस chapter में, इस paper में, what is rectifier, semiconductor का ही question है, मतलब यह दोनों question single question है, single question समझ रहो, मतलब इसमें mixing नहीं है, लेकिन 29, 30 question, कोई हम लोगों कितने करने, 3 question करने, 3 में से 2 single question आया, इसमें mixing है, देखो, यह और यह, numerical plus theory, तो यहाँ पर पूरे-पूरे marks नहीं आ सकते, without numerical, and next question में भी numerical plus theory है, और उसके बाद भी numerical plus theory है, मतलब 5 question में से 2 question, direct question है, मतलब 1 single question है, लेकिन उसके बाद के 3 question में क्या है, mixing है, theory plus numerical है, तो यह question मुझे ऐसा लगता है कि आप लोगों को help होगी थोड़ी सी यह discussion के साथ में, थोड़ा सा time निकालोगे, और इसको देख लोगे पूरी तरह से, तो तुमको एक बार, एक idea तो मिली जाएगा, फिजिक का जो fear वो नहीं रह जाएगा, क्योंकि most of हर सल क्या होता है, बच्चे को हाथ में paper आते ही, वो डर जाते हैं, बोले इन numericals इतने सारे दिखते हैं section 3 में, वो डर जाते हो और उनका दिमाग काम करना हुआ ही पर थोड़ा slow हो जाता है, और देरे देरे फिर उनका first paper ही खराब जाता है, first main paper ही खराब जाता है, ठीक है, चलो मिलते हैं next video में, अच्छा लगे तो share करो, अपने friends को भी help करो,